कृपया हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और वीडियो नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन दबाएँ।
नमस्कार, Prabhat Khabar के वीडियो सेक्शन में आप सबका स्वागत है। भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त ने झारखंड विधानसभा चुनाव की तैयारियों का जायजा लिया है। वो दो दिन के दौरे पर झारखंड आए थे। ranchi में उन्होंने कई स्टेक होल्डर्स के साथ बातचीत की। इसमें राजनीतिक दल के प्रतिनिधि तो थे ही, प्रशासनिक और पुलिस विभाग के वरीय अधिकारियों के अलावा इनकम टैक्स और अन्य विभागों के अधिकारी भी उनके साथ बैठक में शामिल हुए। मुख्य चुनाव आयुक्त ने पत्रकारों को बताया कि प्रकाश जावड़ेकर जो केंद्रीय मंत्री हैं, उनका बयान उनके संज्ञान में राजनीतिक दलों ने लाया। शहरों में कम मतदान के बारे में पूछे जाने पर भी अपनी बात मुख्य चुनाव आयुक्त ने कही। उन्होंने झारखंड को क्रेडिट दिया, झारखंड के मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी को क्रेडिट दिया कि देश में पहली बार आम लोगों को बैलेट से वोट देने का मौका मिल रहा है। शक्ति बूथ के बारे में भी उन्होंने बताया। अब आपको डिटेल से बताते हैं कि प्रकाश जावड़ेकर के बारे में उन्होंने क्या कहा। असल में प्रकाश जावड़ेकर ने वन अधिनियम को वापस लेने की बात कही थी और झारखंड के राजनीतिक दलों ने कहा कि केंद्रीय मंत्री का यह बयान आचार संहिता का उल्लंघन है, इस पर चुनाव आयोग को संज्ञान लेना चाहिए। तो चुनाव मुख्य चुनाव आयुक्त ने आज कहा कि उन्होंने इस पे अपने अधिकारियों से कहा है कि प्रकाश जावड़ेकर के जो भाषण थे, उनका जो बयान था, उसका पूरा ट्रांसक्रिप्ट निकाला जाए और उस पर एक विस्तृत रिपोर्ट तैयार की जाए ताकि उस पर संज्ञान लिया जा सके और उस पर विधिसम्मत कार्रवाई हो सके। पत्रकारों ने उनसे पूछा कि शहरों में मतदान कम क्यों होता है और इसके लिए चुनाव आयोग क्या कर रहा है, मतदान प्रतिशत बढ़ाने के लिए चुनाव आयोग के पास क्या योजनाएं हैं। इस पर मुख्य चुनाव आयुक्त ने कहा कि चुनाव आयोग हर जगह मतदान प्रतिशत बढ़ाने की कोशिश करता है, उसके लिए अपना अभियान चलाता है, लेकिन शहर के संभ्रांत लोगों से यह सवाल पूछा जाना चाहिए कि जब मतदान का दिन आता है तो वो अपने घरों से बाहर क्यों नहीं निकलते। मुख्य चुनाव आयुक्त सुनील अरोड़ा से एक और सवाल किया गया शक्ति बूथ के बारे में। लोकसभा चुनाव के दौरान महिलाओं के लिए एक विशेष रूप से सिर्फ महिला द्वारा संचालित बूथ बनाए गए थे, उसको नाम दिया गया था शक्ति केंद्र। उनसे पूछा गया कि विधानसभा में ऐसे केंद्र क्यों नहीं बने हैं या ऐसे केंद्र ऐसे केंद्र बनाने की योजना है क्या। इस पर मुख्य चुनाव आयुक्त ने कहा कि ये राज्य का विषय है और राज्य के जो मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी हैं वो इस पर फैसला लेंगे, वो चाहें तो शक्ति केंद्र बना सकते हैं। भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त ने केंद्रीय गृह मंत्रालय के आंकड़ों के हवाले से कहा कि झारखंड में 19 नक्सल प्रभावित जिले हैं जहां चुनाव हो रहे हैं, इनमें 13 ऐसे जिले हैं जो घोर नक्सल प्रभावित हैं। उन्होंने विश्वास जताया कि जिस तरह से छत्तीसगढ़ में नक्सल प्रभावित जिलों में मतदान का प्रतिशत बढ़ा था, उससे बेहतर प्रबंधन यहाँ के लोग करेंगे और झारखंड के नक्सल प्रभावित जिलों में भी लोग बढ़ चढ़कर मतदान में हिस्सा लेंगे।
मुख्य चुनाव आयुक्त के सामने राजनीतिक दलों ने धनबल के इस्तेमाल पर भी चिंता जताई। इस पर मुख्य चुनाव आयुक्त ने कहा कि झारखंड में धन बल के इस्तेमाल के बारे में उनके पास पहले से कुछ इनपुट्स थे और जो पुराने ट्रैक रिकॉर्ड रहे हैं उसके आधार पर उन्होंने पहले ही इस पर फैसला लिया। चेन्नई के एक बहुत ही कर्मठ और सीनियर अधिकारी को उन्होंने इस काम के लिए लगा दिया है। वो इनकम टैक्स डिपार्टमेंट के वरीय पदाधिकारी थे जो अब चुनाव के दौरान झारखंड में पदस्थापित हैं और वो ऐसी सारी चीज़ों की निगरानी कर रहे हैं, यानी चुनाव के दौरान जो आर्थिक गतिविधियां हो रही हैं उसकी निगरानी वो यहाँ कर रहे हैं।